हलो एबरीवन कैसे हैं आप सब आई हो आप सब अच्छे होंगे और खुमन लगा के पढ़ाई करेंगे वेल्कम बैक टू बायलग जिबाय नीहा और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपलिप क्लैम च्छे सब अच्छल में जर्फी चाल कृणि जर्मी निवीर्राइसायर पीजक्च के टू बैसित्यों अच्छे सबाइब करेंगे इस पे क्या होगा, जो secondary mycelium होता है, वो क्या करता है, divide करता है, किस की थूदिवाइट करेगा, किस चीज का formation करेगा, lateral structure का formation करेगा, जिसको हम बोलते हैं connection, ठीक है, उसके थूदिवाइट करेगा, अपना जो nucleus है, उसको divide करेगा, The cell division is usually confined to the terminal cell, जो cell division होता है, वो हमेशा कहाँ पे होगा, जो terminal cell है, उसी के थूदिवाइट होगा, जो secondary mycelium का, जो terminal cell है, उसी पे ही क्या होगा, cell division होगा, या फिर हमें clamp connection वहाँ पे देखने को मिलेगा, तो बहुत important point है, कि कौन सी cell होती है, जहाँ पे से cell division, या फिर clamp connection हमें द देखने को मिलता है, तो it is the terminal cell, चीक है, जो figure A आप देख सकते हैं, ये वाला figure, तो इस पे क्या होगा, जो भी terminal cell है, ये मैंने terminal cell बनाई हुई है, हाई-फी कि इसके नीचे दूसरी cells होगी, तो terminal cells में ही क्या होगा, हमें connection, और we can say clamp connection देखने को मिलेगा, secondary mycelium हम बोल रहे है secondary mycelium मतलब वहाँ पे क्या होगा, वो क्या होगा, deployed होगा, वहाँ पे हमें die carrier phase देखने को मिलेगी, चीक है, at the time of division, a short pouch like backwardly directed lateral outgrowth arise from the cell, अब जिब cell division होगा, division कौन सा, mitotic division, ठीक है, जिब cell का division होगा, division के time पे हमें एक short pouch like structure दिखेगा, जो कहां को directed होगा, backwardly, पीछे की तरफ को directed होगा, और एक outgrowth बनाएगा, चीक है, उसको हम यहाँ इस figure से देख सकते हैं, कि जो cell का जब division होगा, उस time पे वो क्या करेगा, एक short pouch like structure बनाएगा, यह, ठीक है, और यह pouch like structure कहां को move करेगा, towards backward, पीछे की तरफ को वो क्या करेगा, grow करेगा, और we can say इसको हमें pouch like outgrowth भी कह सकते हैं, चीक है, तो यह क्या है, धीरे धीरे हमारा क्या बनाएगा, connection बन रहा है, clamp connection हमारा क्या है, बन रहा है, और धीरे धीरे क्या होगा, nucleus में भी division होने लगेगा, कौन सा division वो आप लोगों को याद रखना है, mitotic division, चीक है, this outgrowth is known as clamp connection और simply clamp, यह outgrowth को हम क क्या बोलेंगे, simply clamp बोलेंगे, या फिर clamp connection बोलेंगे, यह outgrowth आप लोगों को दिख रही है, यह outgrowth आप लोगों को दिख रही है, तो यह क्या है, simply clamp connection है, चीक है, out of the two nuclei, A and B of a diakaryotic cell, one migrate into the clamp, whereas the other remain within the cell, अब इसको हम diagram के थ्रू समझेंगे, कि हमारे nucleus पे, हमारे mycelium पे क्या हो दो तरीके की nucleus होंगे, two nuclei होंगे, चीक है, A and B, चीक है, for example, A हम इसको माल नेता है, B हम इसको माल नेता है, यह क्या है, एक diakaryotic cell है, चीक है, इसमें दो तरीके के nucleus present है, इसलिए हम इसको क्या बोलें, diakaryotic cell, अब इसमें से एक जो nucleus होगा, वो कहां को migrate करेगा, towards the clamp, one nucleus, चीक कहां को migrate कर रहा है, towards the clamp, और दूसरा वाला जो nucleus होगा, वो cell में ही रहेगा, as it is, ठीक है, आप लोग समझ रहे हैं, कि जो first mycelium है, जो A mycelium, A nucleus है, mycelium का A वाला जो nucleus है, वो कहां को migrate करेगा, towards the clamp, while जो दूसरा nucleus है mycelium में, वो कहां रहेगा, as it is रहेगा, within the cell, ठीक है, thereafter, both the nuclei divide simultaneously, फिर जब यह migrate जब कर रहा होगा, उसके बाद क्या होगा, दोनों nucleus में क्या होगा, division होगा, ठीक है, simultaneously वो divide करेंगे, और फिर किसमें convert हो जाएंगे, दो daughter nuclei में convert हो जाएंगे, ठीक है, दो daughter nuclei में convert होने के बाद हमें क्या रहने को मिलेगा, देखो, out of the two daughter nuclei formed by the division of the nucleus A, present in the clamp one migrate to the terminal cell and other remain within the clamp, अब हम देख सकते हैं कि हमने देखा कि उसका, जो mycelium में, जो nucleus है, उनमें क्या हुआ, division हुआ, ठीक है, अब जब division हुआ, तो एक nucleus कहां migrate कर गया, clamp की तरफ को migrate कर गया, और एक nucleus कहां रहा, cell में ही रहा, ठीक है, cell, clamp में कौन सा nucleus migrate कर रहा था, ये वाला, ठीक nucleus clamp में enter नहीं कि, clamp में कौन enter किया, सिर्फ, एक nucleus clamp में enter किया, बाकि जो दूसरा remaining था, वो कहां रहा, cell में ही रहा, ठीक है, और इसको तो cell ही में रहना था, तो इसने जब division किया, तो एक nucleus, जो दो nuclei बने, वो cell में ही रहे, बट ये वाला, जो migrate कर रहा था, clamp में, उसमें जब division ह हो और ये, बाकि उसके बाद किया बन जाएगा, यहां पर, clamp में जब वो enter कर जाएगा, उसके बाद यहां पर किसका development होने लगेगा, सेप्ता का development होने लगा, यह, यह क्या है, सेप्ता का formation होने लगा, ताकि सेप्ता का development इसलिए हुआ, कि यह वाला, जो nucleus है, वो भी यहां ना कर सके यहां पर सिफ एक ही नूकलियस का अंटरिंग अंटरेंस हो सके इसलिए वहाँ पर फिर क्या development हो गया सैपटा का development हो गया ठीक है हें हुद इखने पने मेला सट्स, नुक्लिर्स है वह थो कहां पर एंटर करें जो नीचे वाली कंटर करें वापस न जाए इस लिए यहां पर भी क्या हो गया यह सप्टा का डेเพलेपमेन्ट ठीक है फिर लास्ट में हमें क्या देखने को मिलेगा इसके बाद हमें क्या लास्ट में मिलेगा तीन सेल देखने को मिलेगी एक देखने को मिलेगी टर्मिनल डायकेरियोटिक सेल फिर मिलेगा सब टर्मिनल यूनी नूकलियेट सेल और मिलेगा Uninucleate Clamp Cell इसको हम डाइग्राम में देख लेते हैं कि हमें लास्ट में क्या देखने को मिलेगा लास्ट में हमें देखने को मिलेगा Terminal Dicariotic Cell Sub-Terminal Uninucleate Cell और Uninucleate Clamp Cell यहाँ पर देखते हैं हम यह क्या है Terminal Dicariotic Cell है यह वाली क्या है Terminal है डाय केरियोर्टिक सेल है फिर हमें क्या देखने को मिलेगा एक हमें यह सल देखने को मिलेगी दूसरा हमें क्या देखने को मिलेगा सब टर्मिनल यूनी नूकलेट सेल यह वाली सेल यह क्या होगे हमारी सब कि इन्पार्मिन धेखने को मिलेगा सबसे पहला जो टर्मिनल सल हे वो टाय केरियोटिक हो गी ठीक है फिर सबर mental जो तर्मिनल से जो इनकी धम इसाल और वो यूनीनुक एड होगी और जो क्लैंप सहल होगी वो भी क्या होगी यूनींूक लेट होगी अगर चीक है इसकी जो वाल थी वो क्या हो जाएगी डिजॉल्व हो जाएगी और न्यूक्लियस क्या कर जाएगा क्लैंप से माइग्रेट कर जाएगा सेल में यहां पर यह वाली वाल डिजॉल्व हो जाएगी और ये वाला nucleus, जो clamp cell में था, वो sub-terminal cell में आ जाएगा, ये वाला structure आप देख सकते हैं, अब ये clamp से कहां migrate कर गया है, sub-terminal cell पे migrate कर गया है, ठीक है, ये हमारा क्या है, last में E वाला final हमारा structure है, जो हमें dicariotic mycelium देखने को जो मिलेगा, वो इस तरीके से देखने को मिलता है, कि ये clamp खाली हो गया, यहां पर कोई nucleus present नहीं है, जो भी दो nucleus का division हुआ, वो हमें इस तरीके से terminal cell और sub-terminal cell में उसका distribution हमें देखने को मिला, diicariotic nucleus का, ठीक है, the new cell continuously formed by repeating the process, इस तरीके से continuously धीरे-धीरे क्या होगी, सारी process ये process रिपीट होते रहेगी, अब ये cell क्या हो गई, ये वाली cell फिर से terminal cell बन गई, तो इसके बाद क्या होगा, वापस से ये process repeat होगी, और इसके नीचे वाले cells में भी क्या होगा, ऐसी diicariotic mycelium का क्या होगा, replication धिरे-धिरे ये process क्यों जाएगी, repeat होते रहेगी, ताकि हमें new cells मिलते रहें, ये new diicariotic cells मिलते रहें, ठीक है, I hope आप लोगों को ये clear हो गया होगा, clamp connection क्या है, एक बार फिर से हम revise कर लेते हैं, कि clamp connection में क्या होगा, जो terminal cell होगी, उसी में ही clamp connection देखने को मिलेगा, ये क्या होगा, हमारा diicariotic cell होगा, इसमें क्या होगा, mytotic division होगा, nucleus कैसे divide करेगा, mytotically divide करेगा, और जो nucleus divide करेगा, उन मे nucleus कहां को migrate करेगा, clamp की तरफ को migrate करेगा, और जैसे ही एक nucleus clamp की तरफ को migrate करेगा, वहाँ पर किसका development हो जाएगा, septa का development हो जाएगा, ताकि ये वाले nucleus यहाँ enter ना कर सके, ठीक है, और septa और ये जो cell, जो nucleus cell में ही था, उसमें division हुआ, उसका एक cell, उपर वाले cell, terminal cell पे रहेगा उसका एक nucleus और एक nucleus sub-terminal cell पे रहेगा, अब जो clamp का और जो sub-terminal cell की बीच में जो septa था, जो wall थी, वो wall के हो जाएगी, डिजॉल्व हो जाएगी, ताकि जो nucleus clamp में present है, वो migrate करके कहां सके, sub-terminal cell में enter कर सके, sub-terminal cell में जब वो enter कर जाएगा, तो फिर से हमें क्या देखने को म वो हमें, बीच्व में देखने को मिलेगा, यह था, देखने को मिलेगा, और द्याइकरियो टेखे माईसीलिम को महमें, था चेंधरी तो त्व एक राघना के रहेगी, रिपीट होते रहे, यह प्रोसेसस क्या होते रहे, रिपीट होते रहेगी, ताकि हमें new cells मिल सके, यह आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी और डेफिनेटली मेरी वीडियो से कुछ ना कुछ आप लोग गेन करके गए होंगे अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ कमेंट कीजिए नीचे और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और साइट में जो बैल आइकन है उसको भी प्रस कीजिए ताकि मैं जब भी अपनी नई वीडियो डालू आपको कुछ के नोटिफिकेशन मिल जाए तो मिलती हूं मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में त करते रहिए